हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। आज के अपने इस वीडियो में मैं कुछ PCDA, CPPC और रिकॉर्ड्स के लेटर आपके साथ शेयर करूंगा, जिसमें सर्कुलर नंबर 666 और 568 के बारे में बताया गया है। मैं ऐसा सर्कुलर भी दिखाऊंगा जहां पर रिकॉर्ड्स ने बताया है कि देखिए MACP जो है यहां पर डीएससी पर्सनल को भी लागू है, कब से लागू है ये भी यहां पर जानकारी आपको मिलने वाली है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, MACP पर अभी 1 नवंबर 2023 का जजमेंट आया है, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। सिपाही की पेंशन की बाईस हज़ार दो सौ सत्तावन रुपये और उनको मिलेगी हवलदार की पेंशन। जी हाँ, MACP 2 उनको मना कर दिया गया था, लेकिन AFT ने माना कि देखिए उनको जो है मिलेगा। अगर हम बात करें प्रमोशन कैडर जो है डिनाई करने के बाद भी, तो क्या है ये पूरी खबरें जानेंगे विस्तार से अपने इस वीडियो में। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। देखिए सबसे पहले मैं आपको ये 12/10/2023 का लेटर दिखा रहा हूं जो PCDA की तरफ से CPPC state bank of India को भेजा गया है। देखिए इन्होंने यहाँ पर जो पेंशनर हैं अपनी कंप्लेंट डाली थी, ग्रीवेंसेस डाली थी, जिसमें उन्हें बताया कि देखिए मुझे 568 का एरियर जो है नहीं मिला है। तो 560 एरियर के लिए इन्होंने जो डिमांड डाली उसके यहाँ पर जो है PCDA ने यहाँ पर उनको बोला, with reference to the above reservation it is stated that pensioner has complained to this office that the arrears of pension revised vide the office circular number 568 not been paid to him, उनको पेड नहीं की गई हैं। In this context it is requested to verify your records, अपने रिकॉर्ड चेक करिए, एग्जामिन कीजिए केस को। इन द केस अगर उनका एरियर बनता है और उनको नहीं दिया गया है तो send the non payment certificate, क्योंकि देखिए इनका माइग्रेशन जो है sparsh में हो चुका है, तो अब आप नॉन पेमेंट सर्टिफिकेट भेजिए ताकि हम इनका जो है एरियर जो इनके खाते में क्रेडिट कर सकें। एक देखिए 17 अक्टूबर 2023 का है जो यहाँ पर डीपीडीओ की तरफ से PCDA को भेजा गया है। ये है circular 666 यानी orop2 की इंस्टॉलमेंट के बारे में। इनको देखिए सेकंड इंस्टॉलमेंट नहीं मिली, इनका माइग्रेशन हो चुका है। तो देखिए इन्होंने बोला कि देखिए आपका sparsh में माइग्रेशन हो चुका है और इसी के रिगार्डिंग जो है इन्होंने यहाँ पर PCDA को लिखा है कि देखिए हमने आपके साथ में जो है जो आपकी पेमेंट सीट है वो भी लगा दी है and it has not been paid by the office, second instalment हमने नहीं दी है, अब sparsh में आपका माइग्रेशन हो चुका है तो आप देखिए इसका यहाँ पर अब आप क्रेडिट कर सकते हैं। फर्दर देखिए modified assured career progression MACP scheme. देखिए यहाँ पर एक डीएसटी पर्सनल थे जो 31 मार्च 2016 को रिटायर हुए थे, डिस्चार्ज फ्रॉम सर्विस हुए थे डीएससी से। तो देखिए उनको MACP नायब सूबेदार ग्रेड का मिलना चाहिए था, लेकिन नहीं मिला। उन्होंने क्वेरी डाली अपनी और क्वेरी में पाया गया कि देखिए जो भी डीएस सेवन्थ पे कमीशन में डीएससी पर्सनल के लिए 1 जनवरी 2016 के बाद जो भी रिटायरीज हैं उनको MACP का फ़ायदा मिलेगा। और देखिए इनका जो रिटायरमेंट डेट है वो 31 मार्च 2016 है। एक्स ऑनरी हवलदार हैं ये। तो देखिए इनको नायब सूबेदार ग्रेड के लिए यहाँ पर देखिए उचित पाया गया है, वैलिड माना गया है। और उन्होंने बताया कि देखिए आपका पब्लिकेशन ऑर्डर जो है हमने कर दिया है और जल्दी आपके खाते में आ जाएगा। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, अगर आपके पास जानकारी है तभी आप क्वेरी डाल सकते हैं। और क्वेरी डालने का सबसे बढ़िया क्या है कि आपको देखिए यही हो सकता है कि आपको एरियर मिल चुका है या आप देखिए एलिजिबल नहीं हैं, बट अगर एलिजिबल हैं तो आपको एरियर ज़रूर मिलेगा। अब चलते हैं AFT के उस जजमेंट की तरफ जहां पर MACP का एक बहुत बड़ा जजमेंट यहां पर सामने आया है। यहां पर आप देख सकते हैं AFT regional bench लखनऊ, original application number 139 of 2023 और ये फर्स्ट नवंबर 2023 का जजमेंट है। Honourable mister justice Anil Kumar and honourable major general Sanjay Singh की जो पीठ थी उन्होंने ये जजमेंट दिया था। देखिए यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं जो बताना चाहता हूँ वो आपको सीधा ले चलता हूँ मैं। ये देखिए 2004 में एनरोल्ड हुए थे आर्मी में और 17 साल 11 दिन सर्विस करने के बाद 31 जुलाई 2021 को यहाँ पर जो है रिटायरमेंट ले लेते हैं अपना टर्म ऑफ एंगेजमेंट पूरा करने के बाद में। The applicant was granted first MACP जो नायक ग्रेड का है 21/7/2012 को। तो देखिए उसके 8 साल बाद इनको MACP 2 मिलना चाहिए था, लेकिन जो उनकी यूनिट है आज 46 आर आर बटालियन, यहाँ पर उस-, उन्होंने जो है उनको MACP 2 नहीं ग्रांट किया। तो यहाँ पर एक बताया गया कि इनको चांस दिए गए 2017 में, सेकंड चांस दिया गया 2018 में और तीसरा चांस दिया गया 2019 में। But submitted his unwillingness to attend promotion cadre course, लेकिन उन्होंने तीनों ही कंडीशन में अनविलिंगनेस सर्टिफिकेट दिया कि देखिए मुझे कैडर कोर्स नहीं करना है प्रमोशन के लिए। The applicant MACP submitted a representation dated 1/3/22 for grant of MACP 2 which has not been dispose of by the respondents. तो इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए देखिए इन्होंने यहाँ पर जो है AFT में ओरिजिनल एप्लीकेशन अपनी डाल दी। देखिए यहाँ पर सभी को पता है कि देखिए 2006 से 1 जनवरी 2006 से MACP जो है लागू हो जाती है। तो यहाँ पर आपको देख 2012 में उनको नायक ग्रेड के लिए जो है एलिजिबल माना जाता है और उनको MACP two, sorry, MACP 1 जो है दे दी जाती है। अब बात करते हैं learned counsel for the applicant further submitted that during entire service applicant work and conduct was up to the mark and unblemished and he was never punished during the entire service of 17 years. देखिए 17 साल का सर्विस का करियर उनका बहुत ही अच्छा रहा है, बेदाग रहा है और बहुत अच्छे से उन्होंने अपना काम और अपना जो कंडक्ट है निभाया है। The applicant was not granted benefit of MACP 2 after completion of more than 16 years of service. देखिए 16 इयर्स ऑफ सर्विस एक ही रैंक में अगर आप रहते हैं तो देखिए आपको MACP 2 का फ़ायदा मिलता है, लेकिन देखिए यहाँ पर उनको वो नहीं दिया गया। अब देखिए बात करते हैं, इन्होंने देखिए अपने जजमेंट में और भी बात रखी कि देखिए आप, आपके ही द्वारा AFT लखनऊ बेंच के द्वारा ही OA नंबर 153 और भी देखिए पाँच छह ऐसे जजमेंट थे जो उन्होंने यहाँ पे रखे कि देखिए इन सब में सेकंड MACP आपने जो है ग्रांट किया है। अब बात करते हैं रेस्पोंडेंट। रेस्पोंडेंट ने बोला देखिए 17 साल सर्विस करके कोई दिक्कत नहीं है, 2012 में इनको MACP मिला, यहाँ भी कोई दिक्कत नहीं है। दिक्कत देखिए कहाँ आती है। उन्होंने बताया कि जी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो 19/5/2009 का लेटर है उसका पैरा 25 कहता है if a regular promotion has been offered but was refused, अगर आपको रेगुलर प्रमोशन दिया जाता है लेकिन आप उसको रिफ्यूज कर देते हैं तो देखिए आप एंटाइटल्ड नहीं हैं। The employee before becoming entitled for finance upgradation no financial upgradation shall be allowed. तो ऐसी कंडीशन में उनको जो है यहाँ पर फाइनेंशियल अपग्रेडेशन का फायदा नहीं मिलेगा। And if however financial upgradation has been allowed due to stagnation and the employee subsequently refuse the promotion, it shall not be ground to withdraw the financial. अगर उनको मिल चुका है तो विड्रॉ नहीं किया जाएगा। He shall however not be eligible to be considered for further financial upgradation, लेकिन उसको जो नेक्स्ट फाइनेंशियल अपग्रेडेशन है वो यहाँ पर नहीं मिलने वाला है। और देखिए उसके बाद में 2011 का एक एमओडी का लेटर है, उसका हवाला दिया गया, if individual refuse promotion MACP will also be denied. अगर प्रमोशन नहीं लेते हैं तो MACP भी नहीं मिलेगी। If an individual denies promotion after MACP, तो देखिए MACP मिलती रहेगी, MACP will not be withdrawn, however he will not be eligible for further MACP, लेकिन इसके आगे की जो MACP है वो यहाँ पर उनको नहीं दी जाएगी। If we again accept promotion, लेकिन अगर बाद में वो प्रमोशन एक्सेप्ट कर लेते हैं तो जो बीच का पीरियड है वो देखिए नेक्स्ट MACP के लिए काउंट नहीं किया जाएगा। Willingness for promotion will be assumed unless an individual stating he is unwilling. जब तक अनविलिंग नहीं देते हैं देखिए उनको विलिंग माना जाएगा। तो यहाँ पर देखिए 2017 2018 में सारी चीज़ें सामने आई। यहाँ पर पाया गया कि देखिए एक बार ही उन्होंने अनविलिंग सर्टिफिकेट दिया था जो फाइल किया गया, उसके बाद में कोई भी नहीं है। और देखिए उसमें भी ना तो कोई ऐसा कहीं मेंशन किया गया है कि देखिए मैं कोर्स नहीं जाऊंगा या अनविलिंग मेरा उसके लिए है कोर्स के लिए नेक्स्ट टाइम। तो यानी ये सारी चीज़ें जो हैं कोर्ट के सामने, ट्रिब्यूनल के सामने रखी गई। तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए ट्रिब्यूनल ने अपना फैसला यहाँ पर दिया। फैसला क्या था वो भी देखिए आप यहाँ पर देख सकते हैं। देखो उनके सामने सबसे बड़ी समस्या क्या थी कि देखिए इनको बेनिफिट जो है मिलना चाहिए, MACP 2 मिलना चाहिए या नहीं मिलना चाहिए। तो इन सब चीज़ों को ध्यान रखते हुए फाइनली जो है second MACP to rank of havildar as due to him 21/7/2020, तो इस OA को यहाँ पर अलाउ कर दिया जाता है और उनको MACP 2 हवलदार ग्रेड का जो है यहाँ पर बोल दिया जाता है। और जो भी इनके पेंशनरी बेनिफिट्स हैं वो उनके कोरिजेंडम पीपीओ ग्रांट करने के लिए बोल दिया गया है एक आठ दो हज़ार इक्कीस। देखिए यहाँ पर बताया गया from the next date of discharge from service एक आठ दो हज़ार इक्कीस से देखिए यहाँ पर उनको ये सारे बेनिफिट्स मिलने चाहिए और ये जो बेनिफिट है विद इन फोर मंथ्स जो है मिल जाने चाहिए, ऐसा कहना है यहाँ पर AFT लखनऊ का। और ये जो जजमेंट है बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि बहुत से ऐसे पेंशनर्स हैं जो प्रमोशन कैडर अनविलिंग करने के बाद भी देखिए उनको MACP का फ़ायदा नहीं मिला है। अगर देखिए आपके साथ भी ऐसी कुछ चीज़ है तो आप देखिए AFT जा सकते हैं। पहले आप चाहें तो अपनी एप्लीकेशन सिंपली डाल सकते हैं, अपना रिप्रेजेंटेशन दे सकते हैं, अदरवाइज़ फिर आप AFT भी जा सकते हैं। तो ये थी आज की बड़ी खबरें। फिर मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत।